Hey guys, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। बात करेंगे Jawan के बॉक्स ऑफिस के बारे में कि टोटल ये फिल्म कितना बिजनेस की है। आप सभी को मैंने बताया था कि फ्राइडे के दिन ये फिल्म पाँच करोड़ से कम नहीं आएगी और इस फिल्म का बिजनेस दोस्तों पाँच करोड़ हुआ है। आप अंदाज़ा लगाएं दोस्तों कि ये फिल्म अपने छत्तीसवें सैंतीसवें दिन इतनी ज़बरदस्त बिजनेस कर रही है। ये फिल्म पाँचवें वीक में रिकॉर्ड बना दी है, छठवें वीक में रिकॉर्ड बना दी है और छठवें वीक का जो बिजनेस है वो पाँचवें वीक से ज़्यादा है। तो देखें ये फिल्म आगे कहाँ तक जाएगी, कहीं भी ये फिल्म जा सकती है। तो ये फिल्म फ्राइडे को कमाई पाँच करोड़ अपने सैंतीसवें दिन और ये फिल्म आज कमाएगी एक करोड़ पचहत्तर लाख से लेके दो करोड़, यानी सैटरडे को। आज ये फिल्म एक, एक करोड़ पचहत्तर लाख से दो करोड़ के बीच इसका कलेक्शन होगा और टोटल हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर करोड़, पाँच सौ छिहत्तर करोड़ ये फिल्म सिर्फ दोस्तों हिंदी वर्जन से कमाई है। मैं नेट की बात कर रहा हूँ, पाँच सौ छिहत्तर करोड़ नेट इस फिल्म का बिजनेस हो गया है हिंदी वर्जन में। अब ये क्या छह सौ कर, छह सौ करोड़ कर करेगी हिंदी वर्जन में, क्योंकि चौदह करोड़ और चाहिए, चौदह पंद्रह करोड़ और चाहिए छह सौ करोड़ करने में। तो मुझे लगता है कि यार पंद्रह करोड़ ये फिल्म कर पाएगी। संडे को भी ये फिल्म दो करोड़ कमाएगी। तो आप मान ले कि तेरह करोड़ इस फिल्म को और कमाना है, छह सौ करोड़ कमा लेगी दोस्तों। ये पहली फिल्म बन जाएगी छह सौ करोड़ कमाने वाली हिंदी वर्जन में। वैसे भी ये पहली, दूसरी फिल्म, तीसरी फिल्म बन गई है पाँच सौ करोड़। पहली पठान, दूसरी गदर टू, तीसरी, तीसरी Jawan. और ऑल इंडिया ये फिल्म 600 करोड़ कब का कमा चुकी है, ये पहली फिल्म बन गई है 600 करोड़ कमाने वाली। ऑल इंडिया ये फिल्म 636 करोड़ कमा ली है। तमिल तेलुगु में ये फिल्म डब हुई है तो डब से ये फिल्म 60 करोड़ कमाई है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि साउथ से ये 60 करोड़ कमाई है, ये सिर्फ डब से कमाई है साउथ साठ करोड़ तमिल और तेलुगु से। लेकिन साउथ के स्टेट में ये फिल्म हिंदी वर्जन में बहुत ज़्यादा स्क्रीन में रिलीज हुई थी, वहां से बिजनेस हुआ है। तो ये फिल्म एक सौ अस्सी करोड़ के आसपास सिर्फ साउथ से कमाई है, एक सौ अस्सी करोड़, जिसमें साठ करोड़ डब से कमाई है और एक सौ बीस करोड़ ओरिजिनल हिंदी लैंग्वेज में कमाई है। दोस्तों कोई साउथ की फिल्म तमिल में या फिर तेलुगु में नॉर्थ में आके सौ करोड़ कमाई है, आपने कभी देखा है? हिंदी में डब होती है तब चलती है, लेकिन शाहरुख खान की फिल्म हिंदी में वहाँ रिलीज होती है और तमिल तेलुगु में भी डब हुआ तो साठ आया और हिंदी में एक सौ बीस आया। तमिल तेलुगु से साठ आया डब से और हिंदी वर्जन से एक सौ बीस आया। तो Shahrukh Khan real pan India दोस्तों सुपरस्टार है। तो छह सौ छत्तीस करोड़ ऑल इंडिया, सैटरडे को डेढ़ करोड़ से दो करोड़ के बीच आराम से आएगा, पाँच सौ पचहत्तर से पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा। कितना हैप्पी है, कितने सारे लोगों को लगता है अभी भी कि ये फिल्म छह सौ करोड़ कमा सकती है। छह सौ करोड़ तो ऑल इंडिया कमाई चुकी है, लेकिन हिंदी वर्जन से ये छह सौ करोड़ कमा सकती है। कितने सारे फैंस को लगता है, कमेंट करके बताएं और देखते रहे FF NEWS, लगातार अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। Take care.